ये देखो, ये रबड़ बन चुका है। तो इस तरह से काट देने से यहाँ से यहाँ हेलो freirnd, Amar B VLOGS channel में आप सभी का स्वागत करते हैं। तो आज मैं आप लोगों को लेकर आया हूँ एक ऐसी जगह जो आप लोगों ने कभी नहीं देखा होगा। तो मैं आज आप लोगों को लेकर आया हूँ, देखो किस तरह है। तो मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ कि ये जो पेड़ लगा हुआ है किस चीज़ का है, वही बताने के लिए आप लोगों को यहाँ पर लेकर आया हूँ। तो वीडियो को देखते रहिए अंत तक, मैं आप लोगों को सारी चीज़ें दिखाते रहूँगी। देखो दोस्तों, हम पहुँच गए हैं, यहाँ पर घुस गए हैं और यहाँ पर देखो पेड़ लगा हुआ है, काफ़ी सारे पेड़ है जो कि देखो कितना सारा है। तो ये किस चीज़ का पेड़ है मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूँ। तो वीडियो को देखते रहिए और चैनल में अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना और बेल आइकन को दबाना ताकि और आगे इसी तरह का वीडियो देखने के लिए मिलता रहेगा। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये जो पेड़ है, पेड़ के नीचे देखो हर एक पेड़ में इस तरह का लगा हुआ है, आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर ये जो है ये बाटी की तरह है देखो, और यहाँ पर कटा हुआ है। तो ये क्यों है, किस लिए लगाया गया है, मैं आप लोगों को बताऊंगा। ये जो है देखो, ये ये एक रबड़ है जो कि रबड़ की जितना भी चीज़ बनती है रबड़ वाली, सब इसी का पेड़ से निकला हुआ बना हुआ होते हैं। तो किस तरह से होते हैं, कैसे बनाते हैं, मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ, आप लोग ध्यान से देखते रहिए। जैसे कि ये देखो एक पेड़ है, पेड़ को किस तरह से काटा गया है देखो। पहले यहाँ से बहुत ऊपर से बहुत ऊपर से काटते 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 अब नीचे तक आ गया है। नीचे आने के बाद क्या करते हैं, ये देखो ये बाटी की तरह है ना, ढक्कन की तरह, इसको यहाँ पर रखते हैं और यहाँ से जो ये दूध की तरह आठा आठा देख रही हो, ये देखो, ये देखो ये रबड़ बन चुका है। तो इस तरह से काट देने से यहाँ से यहाँ मशीन में लेकर उसे पीस कर पूरा पत्ते की तरह कर देते हैं और उसे बेच दिया जाता है। कहाँ बेचते हैं कहाँ नहीं ये मुझे नहीं पता, लेकिन इसी गाछ से ये चीज़ें तैयारी हो रहा है। तो आप लोग ये देख सकते हो यहाँ पर किस तरह से ये बन चुका है। काफ़ी सारे पेड़ है जो कि हर एक पेड़ में देख सकते हो, हर एक पेड़ में ये देखो, हर एक पेड़ में लगा हुआ है, जो कि इतना सारा पेड़ है। इस पेड़ में एक पेड़ में लगभग निकल जाते हैं दिन में एक पुआ आधा किलो जैसा, लेकिन इतना सारा पेड़ में बहुत सारा निकलता है। ये था आज का वीडियो जो आप लोगों को मैं दिखाने के लिए लाया था कि ये जो रबड़ का गाछ है किस तरह से यहाँ से निकल के तैयार होते हैं। और काफ़ी सारों को लोगों को पता नहीं होता कि रबड़ किस चीज़ का बनता है और कहाँ से ये आते हैं। तो मैं आप लोगों को आज बता दिया कि ये रबड़ गाछ है और यहाँ से रबड़ निकलता है और इसे किस तरह से बनाया जाता है वो भी मैंने दिखा दिया। वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो कमेंट में ज़रूर बताना और लाइक ज़रूर करना और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।